हेलो एवरीवन, तो आफ्टर थ्री मंथ ये वीडियो बन रही है। कुछ इंपॉर्टेंट काम था जिसकी वजह से वीडियो नहीं बना पाया, बट अब कंटिन्यू यहाँ पे कोई ना कोई वीडियो अपलोड हो जाएगी, क्लासेस भी जल्दी स्टार्ट हो जाएंगे। मेन टारगेट हमारा अभी E P F, U P S C का Epfo personal assistant है, और जिसका सिलेबस या कह सकते हो थोड़ा बहुत अलग है, मैथ्स भी है, कंप्यूटर भी है, थोड़ा अलग से हेड हो गया, बट उसका लेवल ठीक ठाक रहता है। तो उस हिसाब से अगर उसकी आप प्रिपरेशन करते हो तो SSC steno 2024 आराम से ईजिली अच्छा स्कोर कर जाओगे, ठीक है। क्योंकि वही है कि उसका लेवल ठीक लेवल की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पे लेवल थोड़ा टफ भी आता है अभी, क्योंकि वेंडर चेंज हुआ है, एग्जाम पैटर्न का नहीं पता किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, तो वो सब चीज़ें आपका पता चल जाएगा जल्दी, क्योंकि सीपीओ का, सीजीएल का जो भी एग्जाम होगा उससे हम एनालिसिस करके अंदाज़ा लगा देंगे कि किस टाइप का आपका लेवल रहने वाला है एग्जाम में, ठीक है, किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, उस हिसाब से कट ऑफ भी डिसाइड होता है, उस हिसाब से अपना टारगेट भी आपको बनाना है। अगर प्रीवियस रहता है तो वही टारगेट आपको 140, 150 लेते हुए चलना है जनरल कैटेगरी से। अभी मॉक में 120, 130, 140 आ रहा है, कोई बात नहीं, बट पहला टारगेट मैन ये रखना है कि आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए जब तक आपका नोटिफिकेशन आता है। नोटिफिकेशन आने के बाद आपको मॉक लगाना स्टार्ट कर देना चाहिए मेरे हिसाब से तो, ठीक है, क्योंकि लास्ट टाइम पे अगर आप मॉक लगाते हो तो बहुत ज़्यादा प्रेशर रहता है, स्कोर कम आता है, तो उस वजह से चीज़ें रहती है। बट जल्दी क्लास स्टार्ट हो जाएंगी। ये वीडियो बनाने का पर्पज़ ये है, और मैंने सोचा ये गुड न्यूज़, एक पॉजिटिव न्यूज़ के साथ स्टार्ट किया जाए। इस बार वैकेंसी हाई रहने के चांसेस हैं आपका SSC steno में, वो आपका एक हिंट तो मिल गया होगा एसएससी सीपीओ से, क्योंकि 4000 वैकेंसी है, 4000 कम नहीं होती वहाँ पे, क्योंकि एकदम 2 टाइम्स आप कह सकते हो वैकेंसी आई हुई है उसमें। तो इस बार वैकेंसी ठीक ठाक रहेगा, इलेक्शन की वजह से भी हो सकता है वैकेंसी में ठीक ठाक रहेगा, बट मिनिमम मेरे को जहाँ तक लग रहा है कि 1500 के आसपास आनी चाहिए, और मैक्सिमम जो है टू पच्चीस सौ तीन हज़ार अगर आ जाता है बहुत अच्छा रहेगा। बट अगर 1500 भी आता है मिनिमम तो सही है। यहाँ पे कट ऑफ पे बहुत असर पड़ता है, 140 के से नीचे कट ऑफ आ जाता है, ठीक है, 140 के नीचे भी लोगों के चांस है। तो जिनका भी स्कोर 130 था, 140 था, तो उनके तो हाई चांसेस है कि अगर आप प्रिपरेशन कंटिन्यू रखते हो तो अगले वाले में आराम से हो जाएगा, ठीक है। बाकी जिनका भी बेसिक कंप्लीट नहीं हुआ, बेसिक कंप्लीट जल्दी करना नोटिफिकेशन आने से पहले तक। बाकी मेन टारगेट हमारा रहेगा upsc epfo personal assistant, उसके हिसाब से क्लासेस स्टार्ट भी हो जाएंगी। उसके लिए अलग से ग्रुप भी बना रखा है, तो ग्रुप ज्वाइन कर लेना अगर आपका epfo personal assistant target है और SSC steno 2024 भी है तो उसके लिए भी बेस्ट रहेगा। Telegram Group ज्वाइन कर लेना, कोई भी नई वैकेंसी आती है उसका अपडेट Telegram Group में मिल जाएगा, तो सबसे पहले Telegram Group ज्वाइन कर लेना। उसके बाद वहाँ पे epfo के बारे में जो भी चीज़ें रहेगा वो चीज़ बता दूंगा। बाकी क्लासेस भी इसी हफ्ते स्टार्ट हो जाएंगी, धीरे धीरे फ्लो बनेगा अभी, क्योंकि 3 महीने बाद वीडियो बना रहा हूँ, स्टार्ट कर रहा हूँ, तो टाइम लगेगा अभी फ्लो बनाने में। तो बट ये है कि रेगुलर अब यहाँ पे रहना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। तो रेगुलर रहेगा क्योंकि एग्ज़ाम पास में है, तो उस हिसाब से अभी मेन टारगेट epfo है, जुलाई में शायद उसका एग्ज़ाम डेट है, उसको टारगेट करेंगे। उसके बाद D triple S B personal assistant है, या फिर कल जो steno की वैकेंसी है वो भी टारगेट हो जाएगा, उसके साथ आपका ऐसे यानी तीनों ही एग्ज़ाम की प्रिपरेशन एक साथ हो जाएगा। उसके बाद आप स्किल करते रहना, ठीक है। तो उसके बाद तीनों का स्किल लगभग लगभग जहाँ तक मुझे लग रहा है आसपास ही आएगा, ठीक है। तो एक साथ तीनों वैकेंसी आपका कहीं ना कहीं तो हो ही जाएगा, आपका वर्स्ट कंडीशन अगर रहेगी तो, तो किसी तीनों में हो जाएगा, नहीं अच्छा रहेगा तो नहीं तो किसी एक में तो हो ही जाएगा, ठीक है।
बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए, और प्रिपरेशन अच्छे से करना, एक पॉजिटिव माइंड से रखना कि वैकेंसी ठीक आएगी, और नहीं तो मिनिमम तो बारह सौ लास्ट टाइम था, तो इस बार पंद्रह सौ मिनिमम तो रहना ही चाहिए। बट अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छे से लेते हुए चलना। बाकी एग्ज़ाम का लेवल कुछ क्या रहने वाला है वो चीज़ अभी डिसाइड नहीं है। कोई भी एग्ज़ाम होता है सीपीओ वाला सीजीएल वाला, तो उससे अंदाज़ा लग जाएगा, ठीक है। बाकी ऑल द बेस्ट एग्ज़ाम के लिए। कोई क्वेश्चन होता है कोई किसी भी चीज़ से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। और काफ़ी टाइम बाद वीडियो बना रहा हूँ तो बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जाता है बहुत लोगों के पास और काफ़ी लोगों के पास नहीं जाएगा नोटिफिकेशन, तो इसलिए कह रहा हूँ कि बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि कोई भी वीडियो अपलोड होती थी या फिर क्लासेस स्टार्ट होती है तो वहाँ पे आप वो उसका नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। बाकी माफ़ी चाहते हैं इतने टाइम बाद वीडियो बना रहा हूँ उसके लिए, क्योंकि कुछ पर्सनल कुछ प्रॉब्लम था तो उसकी वजह से नहीं बना पाया, ठीक है। तो शुक्रिया, टेक केयर, बाय बाय, और ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए। जिस भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, कुछ डाउट होता है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, नहीं तो टेलीग्राम पे पूछ लेना, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में। और epfo अगर टारगेट है मेन तो उसके लिए अलग ग्रुप बनाया तो उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। शुक्रिया, टेक केयर, बाय बाय।